नमस्कार दोस्तों, मैं रविन्द्र शामली, आप सुन रहे हैं द्रोणाचार्य कैप्टन चांदरुप साहब की अनसुनी बातें भाग-6। जिस समय हमारा समाज जात पात के मकड़ जाल में जकड़ा हुआ था, उस समय कैप्टन साहब जात पात का विरोध किया करते थे। वे कहा करते थे कि जाति तो दो ही हैं, पुरुष और महिला, जो एक दूसरे के बिना अधूरी है। इन्हें भी समाज को बराबर के अधिकार व सम्मान देने चाहिए। यदि जात और पात के भेद में समाज बटा रहेगा तो समाज कभी भी उन्नति नहीं कर पाएगा। कैप्टन साहब अपने अखाड़े में हर बिरादरी के खिलाड़ी को बराबर का सम्मान दिया करते थे। वे कहते थे कि हर किसी को परमात्मा ने बनाया है, सभी को वो ही आंखें, वो ही कान दिए हैं, वो ही नाक दिए हैं। जब उसने अर्थात भगवान ने कोई भेदभाव नहीं किया तो दूसरे लोगों को भेदभाव करने का अधिकार भला कहां से मिल गया। द्रोणाचार्य कुश्ती सम्राट कैप्टन साहब हमेशा समाज को खेल के माध्यम से एकता के सूत्र में बांधने का कार्य करते रहे। कुश्ती सम्राट कैप्टन चांदरुप साहब का मानना था कि केवल किसी जाति में जन्म लेने से कोई बड़ा या छोटा नहीं होता है। इंसान के द्वारा किए गए कार्य अपना महत्व रखते हैं। जातिवाद के नाम पर किसी के साथ भेदभाव किया जाए, यह शोभा नहीं देता। वे अपने अखाड़े का हवाला देकर के कहते थे कि हमारे पास सभी जातियों, सभी धर्मों, सभी संप्रदायों के लोग रहते हैं, जो आपस में एक परिवार की भांति मिलजुल कर रहते हैं और कुश्ती का अभ्यास करते हैं, देश के लिए मेडल जीत करके लाते हैं। छोटे विचारों को त्याग करके उच्च विचारों का सर्जन करना ही होगा, तभी समाज का भला हो सकता है। द्रोणाचार्य कुश्ती सम्राट कैप्टन चांदरुप साहब के ये विचार उन्हें समाज सुधारकों की श्रेणी में ले जा करके खड़ा कर देते हैं। कैप्टन साहब वो महान कुश्ती गुरु थे जिनका कार्य क्षेत्र बहुत ही बड़ा था। कैप्टन साहब के अखाड़े से कुश्ती की विद्या सीखने वाले अनेकों शिष्यों को बड़ी-बड़ी नौकरियां मिली। आज अनेकों पहलवान कैप्टन साहब से कुश्ती की विद्या सीख करके अपनी नौकरी के बलबूते अपने परिवार को पाल रहे हैं। यह संख्या सैकड़ों में नहीं बल्कि हजारों में है। कैप्टन साहब बेशक आज हमारे बीच ना हो, लेकिन अपने संघर्षशील कार्यों की वजह से वे आज भी लोगों के दिलों में जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेंगे। भारतीय कुश्ती का इतिहास कभी भी द्रोणाचार्य कैप्टन चांदरुप साहब को नहीं भुला सकता, क्योंकि कैप्टन साहब का नाम भारतीय कुश्ती के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में दर्ज है। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर जरूर करें। धन्यवाद।